हाँ जी, नमस्कार फ्रेंड्स, सुथार एजुकेटर के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। मेरा नाम है विक्रम सुथार और आज मैं लेके आई हूँ haryana gk का जो पार्ट फाइव है, जिसमें हम देखने वाले हैं जितने भी हरियाणा के चीफ मिनिस्टर हुए हैं उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि पेपर में पूछे जाते हैं। उनमें से जो पिछले पेपर में पूछे गए हैं उन पॉइंट्स को मैं हाईलाइट कर दूंगा और आपको बता दूंगा कि ये पेपर में पूछे गए थे। ठीक है जी, चलिए तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं पंडित भगवत दयाल शर्मा जी के बारे में। एक क्वेश्चन इनमें से पूछा गया था भी इनका जन्म कहाँ हुआ था, तो इनका जन्म हुआ था जी बेरी झज्जर से। ठीक है, तो कई बार ये भी पूछा जाता है कि पंडित बी डी शर्मा जी हैं, उनका जो जन्म स्थान है वो कौन सी स्टेट में है, तो ये झज्जर के अंदर है। ये बात भी आप याद रखेंगे। और झज्जर जो है वो एकमात्र हमारी जो है आरक्षित सीट है, ये भी आप बात याद रख सकते हैं। अगर मैंने पिछले, मेरे जो पिछले चार लेक्चर हैं जिसके अंदर हमने विधानसभा और विधानसभा अध्यक्ष के बारे में पढ़ा है, अगर वो आप देखना चाहते हैं तो वो भी आप जाके देख सकते हैं, जिसमें मैंने चौदहवीं विधानसभा के बारे में भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो डिस्कस किए हैं। उन और चौदहवीं विधानसभा में जो कमेटियां बनी हैं उनके अध्यक्ष के बारे में भी मैंने डिस्कशन कर रखी है, वो भी आप जाके देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट आपकी स्क्रीन पर, इन्हें राज्य का प्रथम मुख्यमंत्री बनाया गया। तो ये बी डी शर्मा जी जो थे हमारे, ये प्रथम मुख्यमंत्री थे बी डी शर्मा जी, हरियाणा के प्रथम मुख्यमंत्री थे। उसके बाद में देखिए, इन्हें उन्नीस सौ पचहत्तर में मिसा कानून के तहत नज़रबंद किया गया। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा गया चुका है कि कौन ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें मिसा कानून के तहत उन्नीस सौ पचहत्तर में नज़रबंद किया गया था, तो बी डी शर्मा जी को मिसा कानून के तहत नज़रबंद किया गया था। हाँ जी, अगर आपको मिसा कानून के बारे में जानना है तो आप सिंपली इसको गूगल कीजिए और यूट्यूब पे इसके ऊपर बेहतरीन वीडियो बनाई गई है जिसमें मिसा कानून के बारे में पूरा बताया गया है। मैंने सिर्फ दस मिनट का टारगेट रखा है, इसलिए मैं इसमें आपको पूरा नहीं बता सकता, आप वहां जाके देख लीजिए ताकि ये भी आपको याद रह जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। ये रहा, इनका प्रिय खेल जो था वो शतरंज था, इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, फिर भी आप अपनी नॉलेज के लिए याद रख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, इन्हें उड़ीसा और मध्य प्रदेश का राज्यपाल बनाया गया था। उड़ीसा और मध्य प्रदेश का राज्यपाल बनाया गया था, ये इंपॉर्टेंट है। अब आपके लिए एक क्वेश्चन जो मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, एक हरियाणा के एकमात्र ऐसा व्यक्ति जो सीएम, चीफ मिनिस्टर और उप मुख्यमंत्री यानी कि डिप्टी सीएम, डिप्टी सीएम और विधानसभा अध्यक्ष तीनों रहा है, एकमात्र ऐसा व्यक्ति, उसका नाम बताएं जो सीएम, डिप्टी सीएम और विधानसभा अध्यक्ष तीनों रहा है, उसका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये पिलानी के बिरला स्कूल के अंदर शिक्षक थे, ये एक शिक्षक थे, स्टार्टिंग में शिक्षक थे, और फिर इन्होंने इन्हीं के नाम पर पंडित बी डी शर्मा स्वास्थ्य विश्व रोहतक विश्वविद्यालय रोहतक स्थापित किया गया है। बी डी शर्मा कॉलेज जो है स्वास्थ्य का, हेल्थ जो है मेडिकल कॉलेज जो है B D Sharma medical college, B D Sharma medical college, B D Sharma medical college जो है वो रोहतक के अंदर जो है वो इनके नाम पर ही स्थापित किया गया है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर। दूसरे, हाँ जी, ये कौन है? आप इनका पहले नाम मैंने नहीं लिखा है, आप इनके नाम बताएंगे। ये देखिए, ये राज्य के दूसरे सीएम थे और प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री बने थे। आप सोच लीजिए जब तक देख रहे हैं, फिर मैं आपको इनका नाम भी बता देता हूँ इनका नाम क्या था, हरियाणा के दूसरे सीएम कौन बने थे, आप उनके बारे में मुझे बताएंगे। ठीक है, आपके पास दस सेकंड है, सोच लीजिए। आपका समय समाप्त हुआ। तो इनका नाम था जी राव वीरेंद्र सिंह, राव वीरेंद्र सिंह। ठीक है जी, ये राव वीरेंद्र सिंह ये राज्य के दूसरे सीएम थे और प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री बने थे। इन्होंने ही हरियाणा विशाल पार्टी का गठन किया था। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका जी, हरियाणा विशाल पार्टी का गठन किन्होंने किया था और हरियाणा विशाल पार्टी किसकी है ये आप बताएंगे। क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछा गया था, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। थर्ड पॉइंट, ये राव तुलाराम के वंशज थे, ये भी बात आप ध्यान रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है जी। ये सिर्फ 16 दिनों तक हरियाणा के विधानसभा के दूसरे अध्यक्ष बने थे, सिर्फ 16 दिन तक। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। ये प्रथम पुरुष व प्रथम निर्वाचित विधानसभा अध्यक्ष बने। प्रथम पुरुष के बारे में बात करें, अगर प्रथम महिला के बारे में बात करेंगे तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे प्रथम महिला जो विधानसभा अध्यक्ष थी वो कौन थी, और प्रथम निर्वाचित विधानसभा अध्यक्ष भी यही बने थे। माफ कीजिएगा, चार्जिंग लो होगी तो इसकी वजह से दिक्कत आई है, माफ़ कीजिए। पीछे से आने वाली आवाज़ों के लिए भी मुझे खेद है क्योंकि अभी कंस्ट्रक्शन चल रही है जिसकी वजह से ये आवाज़ें आपको दिखाई सुनाई देगी। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। इन्होंने स्नातक सेंट स्टीफेंस कॉलेज नई दिल्ली से हासिल की थी। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, फिर भी आप याद रख सकते हैं। रेवाड़ी को जिला बनाने में इनका सबसे महत्वपूर्ण योगदान था राव वीरेंद्र सिंह जी का। ठीक है, आप ये बात याद रखेंगे और नोट कर लें। फिर रेवाड़ी को जिला बनाने के लिए राव वीरेंद्र सिंह जी का बहुत बड़ा योगदान था, आप ये याद रखें। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आप इसको मार्क कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट मार्क कर सकते हैं। ये 1971 में महेंद्रगढ़ से विशाल हरियाणा पार्टी के सांसद बने थे। इसके विशाल हरियाणा पार्टी जिन्होंने, जिनका गठन इन्होंने स्वयं किया था और 1971 में महेंद्रगढ़ से इनके ये सांसद बन चुके थे। 1977 से ये अटेली के विधायक बने थे। इसके बाद 1980 में इंदिरा गांधी ने इनको कृषि, सिंचाई, ग्रामीण एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री बनाया था। तो ये पॉइंट आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। कृषि, सिंचाई, ग्रामीण एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री जो सेंटर के अंदर बने थे वो कौन थे? उनका नाम है राव वीरेंद्र सिंह।
चलिए बात कर लेते हैं हमारे चौधरी बंसीलाल जी के बारे में। ये रहा, राज्य में कुल तीन बार ये सीएम बने थे। कितने बार? तीन बार। तीन बार ये सीएम बने थे। एक बात और, ये वैसे वकील थे, इन्हें हरियाणा का शिल्पी व लौह पुरुष भी कहा जाता है। शिल्पी व लौह पुरुष आए चौधरी बंसीलाल, सिंपल लौह पुरुष आए तो भी चौधरी बंसीलाल। कई जगह पर ताऊ देवीलाल को भी लौह पुरुष कहा गया है। ठीक है, तो अगर पेपर में पूछा जाए तो आप चौधरी बंसीलाल को ही टिक करेंगे सिंपली। ये राज्य के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री थे। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इस लेक्चर का, सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री कौन थे? चौधरी बंसीलाल। देखिए नेक्स्ट, इन्हें आधुनिक हरियाणा का निर्माता कहा जाता है। यह भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। इन्होंने उन्नीस सौ छियानवे में हरियाणा विकास पार्टी का गठन किया था। तो हरियाणा विकास पार्टी का गठन किन्होंने किया था, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये बात भी आप याद रखेंगे। ठीक है, विशाल हरियाणा पार्टी, हरियाणा विकास पार्टी, हलोपा, हरियाणा लोकहित पार्टी, इन सब के गठन किसने किया था, ये काफ़ी बार पेपर में पूछे जाते हैं, ये भी बात आप याद रख सकते हैं। ये राज्य के प्रथम शिक्षा मंत्री थे, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये पॉइंट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे, सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री कौन थे, शिल्पी व लौह पुरुष किसे कहा जाता है, आधुनिक हरियाणा का निर्माता किन्हें कहा जाता है, राज्य में कुल तीन बार सीएम बनने का रिकॉर्ड किन के नाम है, चौधरी बंसीलाल जी के नाम है। ये राज्य के प्रथम जाट मुख्यमंत्री थे, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर जाट मुख्यमंत्री की बात करें तो चौधरी बंसीलाल थे। आपके लिए एक और क्वेश्चन है, आप मुझे कमेंट में बताएंगे अब तक टोटल कितने जाट मुख्यमंत्री बन चुके हैं। आप मुझे बताएंगे टोटल जाट सीएम कितने हैं, टोटल जाट सीएम कितने हैं, अब तक कितने बने हैं, आप मुझे बता देंगे, कमेंट में बताएं। इन्हें राज्य में नहरों का निर्माता और ड्रॉप सिंचाई परियोजना का जनक कहा जाता है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये भी बात आप याद रखेंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। इन्होंने राज्य में सर्वप्रथम एक जुलाई उन्नीस सौ छियानवे को शराबबंदी कानून लागू किया था। उन्नीस सौ छियानवे में शराबबंदी कानून को लागू किया था, जिसे एक अप्रैल उन्नीस सौ अठानवे में बंद कर दिया गया था। ये पॉइंट आप याद रखेंगे, आपके लिए महत्वपूर्ण है और आपको इन्हें याद रखना जरूरी है। चौधरी बंसीलाल जी के बारे में सब की सब पॉइंट आपको याद रखने हैं। अब मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ बंसीलाल जी के बारे में। आधुनिक हरियाणा का निर्माता इन्हें कहा जाता है, लौह पुरुष इन्हें कहा जाता है, कम उम्र के मुख्यमंत्री इन्हें कहा जाता है, हरियाणा विकास पार्टी का गठन इन्हें कहा जाता है, प्रथम शिक्षा मंत्री इन्हें कहा जाता है, प्रथम जाट सीएम इन्हें कहा जाता है, और कानून बंद, शराबबंदी इन्होंने की थी।
ठीक है, और सिंचाई परियोजना किन्होंने लेके आए थे, कौन लेके आए थे? यही लेके आए थे। एक बात और, आधुनिक जो नहरें बनी है उन्हीं का कार्य भी चौधरी बंसीलाल जी ने ही किया था। ठीक है, चलिए, इन्हों इन्होंने कानून की पढ़ाई पंजाब विश्वविद्यालय से की थी, मैंने आपको पहले ही बताया था। चौधरी बंसीलाल जी जो हैं वो एक वकील थे। कहानी मेरे नाना जी सुनाया करते हैं मुझे कई बार, जब चौधरी बंसीलाल जी थे अपने ताऊ देवीलाल जी की जब सरकार थी तो ये इनसे मिलने आया करते थे। तो ये मतलब जो हमारे ताऊ देवीलाल जी हैं इनको बंसिया बंसिया कह के बुलाते थे प्यार से। ठीक है, तो कोई सीएम बनाने का चक्कर था जिसके अंदर पक्ष और विपक्ष दोनों नाराज़ चल रहे थे और शायद गठबंधन की उस वक्त सरकार थी। तब क्या हुआ था, इन्होंने सुजेस्ट किया था भी आप मेरा नाम ले दें, भी मेरे पास एक बंदा है जिसको आप सीएम बना सकते हैं। तो चौधरी बंसीलाल जी को सीएम बनाने में सबसे बड़ा हाथ ताऊ देवीलाल जी का था। ठीक है, और उसके बाद में ये उनके एंटी हो गए थे, जो भी जिस तरह का ये कहानियाँ हैं मुझे उसके बारे में पूरा नहीं पता, पर मुझे इंटरेस्टिंग लगी तो मैंने आपको बता दी। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। कल आ, कोई भी लेक्चर नहीं ला पाया उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। ठीक है, अब से ये लगातार चलते रहेंगे सेशन, एक शाम एक सुबह हर रोज़। ठीक है, तो अगर मेरा सेशन आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।